अब आते हैं बोरिंग कोश्ट के ओपर मैं आपको इसमें एक बार जरूर बोलूंगा इसमें अब भी तो मैं कंसे पढ़ा रहा हूँ घर पर जाने का कंसे पढ़ा भी मात सिधा क्वेशन करना इसका ठीक है चलो आजाओ करें आजाओ सबसे पहले मिनिक बोरिंग कोश्ट मतला जब लोन लेते हो तो लोन पर क्या होता है प्रीमियम डिसकाउंट इंट्रेस्ट होता है ट्रांजेक्शन कॉश्ट हो गया इंट्रेस्ट हो गया प्रीमियम हो गया डिसकाउंट हो गया यह सब बोरिंग कोश्ट होता है तो borrowing cost का आपन normally क्या करते है normally आप interest year वाले को profit and loss में transfer करते है लेकिन शैनर पते हैं क्या बोलता है अगर आपने कई भी borrowing cost qualifying asset पे incur किया है तो उसका borrowing cost आप क्या करोगे capitalize करोगे अब यह सबसूरी करनाथ भी qualifying asset क्या होता है qualifying asset मतलब which takes substantial period of time to get ready for its intended use जिसको बनने में समय लगता है उसको बलते qualifying asset सर समय लगता है कितना समय लगता है नहीं पता judgment है AS में 12 मैना था INDS में कोई समय नहीं है 6 मैना, 8 मैना, 4 मैना कितना भी समय लगे qualifying asset हो सकता है तो exam में का करें sir assumption लिकर आजाना जो भी note है सिफ ready made asset नहीं होना चाहिए अगर asset ready made है तो qualifying नहीं हो सता बनने में समय लगना चाहिए आपन qualifying asset सर रसे केसी सिए बनने में समय लग रहा है ना समझाया सर शांदर क्लियर एक वाला पार्ट ठीक है तो क्या बोलता है interest and other cost incurred in connection of borrowing of points qualifying asset में incur किया आपन कर देते अब बोलता है अब समझाया सर असली में अब आया सर अग्जाम इसका मतले भी नहीं के टेंशन लेके पड़ेंगे यह पड़ेंगे it is about staying cool and calm तो थंडा दिमाग से बेठना सुबे से जाना भुद्धी के अंदर क्यूंकि तुम खुशी से बढ़ रहे हो तो यह ना ऐसा हसी खुशी बढ़नेगा रोद होके तो यह ना पढ़नेगा टेंशन की बात का अब बॉरिंग भी दो तरकी होती है एक होती है specific बॉरिंग में आपने कितना फंड कभी उसके फरक नहीं पड़ता है specific बॉरिंग जिस दिन लिया और अगर उस दिन से आपने काम भी शुरू कर दिया है तो सारा specific बॉरिंग का पैसा आप कैपिलाइस कर सकते हो यह specific बॉरिंग का फंड है पिर आता है general बॉरिंग इसको बोलते है general बॉरिंग ठीक है तो जो भी general बॉरिंग है इसका आपको क्या करने आपता है दो स्टेप में करने का सबसे पहर आप निकालोगे capitalization rate यह क्या होता है सर कैसे निकालता है सिखाओंगा question के अंदर पहले यह निकालोगे step number 2 अब क्यूंकि general बॉरिंग है तो कब-कब खर्चा किया वह relevant हो जाता है तो जिस दिन पर खर्चा आपने किया 1st July को खर्चा किया 10 CR का तो 10 CR into capitalization rate into 2 suppose July को किया तो 9 by 12 ऐसा करना को step number 2 यह है तो बराबर तो जितने भी आपके interest आएंगे total मारो मलेगा boring cost to be capitalized ध्यान लगना ठीक है आगे फिर आता है period of capitalization capitalized कब शुरू करोगे कब suspend करोगे और कब खतम करोगे तो comments तब करना जब खर्चा incur करना शुरू कर दिया हो activity undertake कर लियो और boring cost भी लगना शुरू हो गया हो तीनों होएगा तब comments करने का दूसरा suspension मतलब बीच में क्या कभी temporary stop करना पड़ेगा क्या तो अगर आपका asset में कोई active development नहीं हो रहा है मतलब काम रुका पड़ा है worker strike पे चले गए आपको बुखार आ गया तो आप काम नहीं कर रहे तो व जब asset ready हो जाएगा तो you will stop the capitalization of the boring cost is this clear to everyone yes sir तो जबी asset ready हो जाएगा you will seize the capitalization ठीक है अभी कभी कभी ये भी होता है कुछ कुछ asset parts में ready होते है suppose मैंने loan लिया उसमें team building बना रहा हूँ अब एक building ready होगे दो building बन रही है बराबर तो क्या ये interdependent answer is no जो ready होगे उसका अपन use कर स तो अगर इसका मतलब अगर assets parts में ready होता है और जो part ready हो गया it is capable of being used separately तो उसका capitalization stop कर देना बाकी सबका continue करना simple है clear बस उसके बाद है exchange difference वाला concept इसको मैं question के तो समझाऊंगा बस बाकी other relevant concept को भी question के तो आपन cover कर लेंगे तो ये basic funda था ठीक है boring cost के बारे में अच्छा अब आप directly questions पाऊगे boring cost के ठीक है boring cost के questions पाया जाते है अपन फटा फट से अच्छा boring cost के जितने भी question चालू करूंगा उसके पहले मैं भूल जाओ तो एक चीज़ याद करा देता हूं मैं आपको boring cost में मैंने जब RTP का video लिया था RTP May 23 का तो उसमे boring cost के एक शांदार question जो मैंने प्लीज कर लेना मैंने करवाया ना उदर तो वह प्लीज मच किप करना प्लीज कर लेना वो question थोड़ा विचितरा question है शांदार question है करके ही जाना है वह वाला question पहले बता देता हूं मैंने आपको ठीक है मैंना RTP करवाया वैं मैंने यूटूब पर सचकर तुमको RTP मिलेगा किसी ना किसी अच्छे इंसान ने टाइम स्टन डाला होगा तो जाके वहां क्लिक कर और वहां जाके देख लेना बढ़िया question है मैं लिखके रखो पहले बता रहो मैं आपको फिर एक्जाम में आगा तो बोलना मद मिरेकल मिरेकल हां ध्यान रखना चलो आगे अब आते इसक लो वह बोलता है construction चालू किया cost estimate का 7 lakhs कितना estimate को से फरकी नहीं बढ़ता है मरको कब चालू किया 1st April को चालू किया to finance the construction specific loan लिया तो specific loan दो लाग कर लिया ध्यान रखना जबी भी पैसा यूज करोगे पहले हम specific का पैसा यूज करेंगे ठीक है उसके बाद 9% पे लिया specific loan और फिर यह दो है general borrowing तो इसका आपन निकालेंगे weighted average cost of capital ठीक है simple तो कैसे निकालेंगे यह कैसे निकलता है total interest weighted average मतलब सब लोन साल के बीच में लिया तो उतने महीने का interest लेना divided by total loan बराबर तो उससे आपको मिलेगा weighted average cost of capital आसान बाशा है ठीक है तो और आपने यह ऐसे ऐसे खर खर्चा किया है तो सुनना मेरी बात specific borrowing में सिर्फ काम शुरू होने सा मतलब होता है इसका पैसा कब यूज किया उससा फरक नहीं पड़ता है तो इसका पूरा interest करोगे पैसा खर्चा कब किया उससा फरक नहीं पड़ता है तो जैसे और मैंने क्या बता आता पहले आपन specific का पैसा यूज करते है तो दो लाग का था पैसा specific के लिए तो इसमें से 1.5 lakh specific borrowing से यूज किया रहेगा बाकी 2 lakh में से 50,000 specific का यूज किया रहेगा अब जो 1.5 lakh है और remaining पैसे वह आपने general से यूज किया रहेंगे ये बाद ध्यान रखना तो इसको solve कैसे करे तो इसका मैंने एक अच्छा format बनाके रखा हूँ है आपको मैं दिखाता हूँ इसका format रूखो यह देखो फिर गरीब ही दिखा रहे है एक बार गरीब ही दिखा ही न इसने मैं क्या ही कर लूँगा रो दूँगा और क्या सुनना question number 13 था यह रहा देखो तो कैसे निकालेंगे सबसे पहले आप निकालोगे capitalization rate ठीक है step number one तो capitalization rate कैसे निकालोगे total interest जबाब total borrowings ठीक है निकाल लिया उसके बाद आप निकालोगे borrowing cost to be capitalized तो पहले specific borrowing पर तो आप direct capitalization करोगे sir 10 by 12 क्यों लिया क्योंकि machine 35 jan को ready हो चुकी थी तो एपने से चरू किया और जब ready हो गया तब तो बंद हो जाएगा तो 15,000 जनर बोरिंग में जो पहले दो खर्चे थे आपने specific से यूज़ किये august में जो 1,50,000 यूज़ किया वो जनरल का यूज़ काता न तो 1,50,000 इन्टू capitalization इन्टू 6 by 12 6 by 12 कैसे august, September, October, November, December, Jan jan में complete होगा 6 महिना चे बाए बाए बारा October में 4 बाए बारा, jan में चालू किया 1 बाए बारा खर्चा आपने कितना किये, टोटल खर्चा आपने किये, यह 2,00,000 और प्लस इतने खर्चे आपने 8,00,000 खर्चा किये, तो यह तो capitalize होगा, प्लस जो borrowing cost है यह total, वो भी capitalize करोगे, अब borrowing cost में क्या होता है, आप दो assumption होते है, या तो आपने अगर interest pay कर दिया रहेगा, या interest payable ह अगर payable है तो entry ऐसे आएगी, cash building, पूरा ही 37, to cash bank 8,00, to interest payable इतना, लेकिन अगर interest पूरा ही pay कर दिया होगा आपने, तो फिर आप cash bank पूरा कर सकते, simple है वाला part, ठीक है, ध्यान रखना, यह ता अपना illustration number 13, simple question है ता critical नहीं है, जो critical है, वो illustration number 14 है, क्यू, यह पढ़के एंसा नर्वस ने मैसूस होगा, क्यू, theory format में ऐसा दिया हुआ है, तो जिब theory देखते हैं, अशन डर जाता है, बट simple है, वैसे, क्या बोलता है, सुन लो, बोलता है, हमने खर्चा वगरा इंकर किया है, ठीक है, क्या खर्चा इंकर किया है, इतना खर्चा total हुआ है, ठीक है, फिर स्टेट्मेंट फ़र्म में दिया हुआ है, कि यह specific borrowing है, specifically, specific borrowing है, तो इसका interest किता है, 65 interest था, और 20 interest की income है, तो net interest किता है, capitalized करोगे, 45,000, specific borrowing पे है, और बाग की तो general borrowing है आपके, तो बस इसका आप क्या निकालोगे, weighted average cost of capital, तो में रिकाल से वो किया हुआ रहेगा, illustration number 14 है, अ general borrowing के लिए, ठीक है, borrowing cost to be capitalized, तो पहला तो आप specific borrowing का पैसा यूज करोगे, तो मैं बूलू, पहले आपके specific borrowing था, कितना, कितना था, 4 years, 7 lakh रुपीज था, तो आपने इसका 2 lakh specific के लिए यूज किया रहेगा, इस 6 में से 5 lakh specific यूज किया, और से 1 lakh general के यूज किया रहेगा, तो ध्यार रखना, तो it total हो गया आपका, ठीक है, simple यह वाला question, खतम हो गया question, और कुछ नहीं इसके अंदर, यह था, illustration number 14, फिर आपका, illustration number 15, ओ, हो, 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 यह तो question, इतना अच्छा question, इतना अच्छा, मज़ा आ देगा तुमको, बहुत simple है, क्या बो गुआ किया, short में समझाता हो आपको, वो बोलता है, पहले 10 लाग का लोन लिया, खर्चा किया 15.4 का, आम दन नी अठन नी खर्चा रूपईया, यह बोरे इंकम लिया, खर्चे जादा किया, तो आप पूरे amount पे capitalize नहीं कर सकते, आप से boring के amount पे capitalize कर सकते हो, ज्यान लगना, उसके अलावा, वो बोलता है, यह जो खर्चा किया, यह payment आपन ने अपनी ही दूसरे company को किया है, जिसने 10% margin कमाया है, यह margin वगरा कमाया है, यह group में काम आएगा, individual में काम नी आएगा, बराबर, तो उसका solution कैसे बनेगा, देख लो, को समझाता होंगे, यह रहा, specific borrowing, 10 lakhs into 7 10%, इतना capitalist कर दो, कहां नी खतम, आगे, फिर construction company, बोलता है, बोरिंग लिया ही नहीं, सिर्फ खर्चा किया 10 lakh का calling fine असट पे, आरे जब बोरिंग ही लिया नहीं, तो खर्चा करने से क्या फरक पड़ता है, आरे जब बोरिंग ही नहीं, तो बोरिंग कोस्ट ही नहीं, तो capitalist मत क finance company ने borrowing तो लिया है, लेकिन खर्चा ही नहीं करा, इस एक एक आदमी ने borrowing नहीं लिया, खर्चा कर दिया, एक ने borrowing लिया, खर्चा ही नहीं करा, तो इसमें भी borrowing कोस्ट कैपिलाइज नहीं करेंगा, भी qualifying asset ही नहीं, ये individual company का हो गया, फिर आता है group company के point interview से, group में तेरा मेरा मत देखना, देखना total खर्चा qualifying पे कितना किया है, और total loan कितने है, group में total 2 loan है, एक ए 7% का लोन और एक ये वाला 7% का लोन, बराबर 2 loan है, एक और 2, तो दोनों का 7% rate है, तो 7% WACC हो गया, विटेड़ाज का capital, उसके बाद खर्चा कितना किया, तो 2 खर्चे किये थे, group में तेर margin चाहिए, group point of view से, तो 14 लक्स आता है, और दूसरा खर्चा आपने कब किया था, 10 लक का खर्चा किया था, qualifying asset पे, तो ये दो खर्चे पे आप क्या करोगे, boring cost capitalise करोगे, कहानी हो जाई खतम, that's it, वा, मदा आ आ गया सर, feel आगे एक दमी, आगे बढ़ जाते है, आगे आता ह हो, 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 फिर आगया financial instrument, ये financial instrument हर index में कहा से, गुश-गुश क्या देता है, ये तो खास बात है इसकी, है ना, ये शादी का फुपपा है, हर जगे दाके गुश जाते है किदर में, so क्या बोलता है, देखो, बोलता है, how will you capitalise the interest, when qualifying assets are funded, by borrowings and the nature of bonds, that are issued at discount, तो इस case में, आ दो साल तक काम चला है, तो दो साल का जो LED का interest है, उतना आप capitalise करोगे, सर ऐसे कैसे जरा बता हूं को कैसे करेंगे, तो दिखाते हो, आपको, illustration number 16 किदर गया, मेरा, प्यारा, रास दुलारा, illustration 16 ये रा, देखो, तो आप पहले cash inflows, outflows लिखोगे, step number 1, step number 2, fair value निकालोगे, अ आपका जो day 1 का inflows हो है, वो ही आपका fair value होगा, ठीक है, आगर आप चाहो present value निकाला, तो भी निकालोगे, तो भी same answer आएगा, ठीक है, anyways, EIR दिया हुए, LAT बनाओ, दो साल का, opening, interest, add rate, EIR, repayment, closing, तो ये जो भी 2 साल का interest है, ये ही आपका borrowing question का capitalise करने वाला, ऐसा, तो basically majorly question, financial instruments का ये, ध्यान लगना, 16, शांदार question, मज़दार question करके जाना, आगे आते है, illustration number 17, ये भी must question है, बोलता है, loan लिया, 620 का, loan का पैसा कैसे ही उसके है, ये देखना, बोलता है, file at 10, इंकर किया, plant machinery पे, तो इस, इस, इस file at 10 पे, जितना भी interest है, capitalise कर देना, 54 दिया, advanced to supplier, for additional assets, है ना, जो install करेंगे हम लोग, तो ये भी qualifying asset पे, इंकर किया, भली advance दिया, देखो, boring cost में, ये नहीं बोल देख, खर्चा अकुरूआ तब capitalise करना, जब आप payment कर दोगे, तब उचना खर्चे पे capitalise कर सकते है, वराबर, तो इसका जितना भी amount है, capitalise कर देना, उसके लाबा, balance आपने working capital के लिए यूज किया, तो वो capitalise नहीं कर सकते है, या आप expense out करोगे, simple, तो जितना भी interest है, वो तीनों के अंदर बाट देना, और capitalise कर देना, तो जितना भी इसमे, plant machinery, advance पे जो भी था, वो capitalise करोगे, बाकी जो working capital पे था, वो expense out करोगे, खतम कहानी, हो गया question, वो last याद रखो, simple है यह वाला part, ठीक है, अब यह क्या बोलता है, ध्यान से सुनने का, try करना, an entity constructs, a new office building, September में construction चालो किया, चला December तक, और वो बाद में भी continue होएगा, बट current time में December तक चला, September, October, November, December, 4 मेना, ठीक है, फिर बोलता है, during the year, अच्छा चाहिए क्या इनको, इनको स कितना capitalization करना है, वो नहीं चाहिए, सिर्फ और सिफ क्या चे, capitalization rate चाहिए, आगे, बोलता है, हमारे पास, 9% dimensions थे, 30 lakhs का face value, उसके लाओ, इंपोनेंट पाट है, वो overdraft का है, बोलता है, overdraft था 4 lakhs का, which increased to 8 lakhs in December, interest was paid on overdraft at 12%, until 1st October, and then rate increased to 15%, सारे क्या जंबल दे वर्ट का समझ तो बोलता है, OD 4 lakhs था, पहले कितने महिने का OD, 12 महिने का ले लेते है, ठीक है, तो बोलता है, 4 lakhs था, which increased to 8 lakhs in December, तो 2 OD थे, 4 lakhs और 8 lakhs, पहले 11 months के लिए, it was 4 lakhs, फिर last government के लिए, it became 8 lakhs, फिर क्या बोलता है, interest was 12% until October, तो पहले 11 महिने में से, 9 महिने अदर interest था, 12%, उसके बात, ये 2 महिने, interest हो गया 15%, और ये वाला, एक महिने के लिए, interest हो गया 15%, बस, अगर आपने ये टिबल बना लिया, तो आपके लिए कहानी simple है, क्यों, आपको क्या निकालना होते है, capitalization rate में, total interest, divide by, total weighted average borrings, बराबर, अब total interest कैसे मिलेगा, है न, total interest कैसे मिलेगा, आपको, इंटो 2 months, इंटो 2 by 12, इंटो 15%, 8 lakhs इंटो 1 by 12, इंटो 15%, total interest overdraft कर मिलेगा, और defense कैसे मिलेगा, बॉरिंग में, बस rate मत consider करो, rate भूल जाओ, तो बूलो के 4 lakhs, इंटो 9 by 12, 4 lakhs, इंटो 9 by 12, 4 lakhs इंटो 2 by 12, और 8 lakhs इंटो 1 by 12, तो rate भूल जाना, बस, वैसा मिल जाएग आपक simple, तो यह जो table है, यह important है, table है, table है, table है, नहीं, चलो, ठीक है, ध्यान रटना, तो यह अच्छा question है, अब जो आईसे न दूसरा तरीका किया है, उसमें 12 months नहीं लिया हुआ है, उसमें सिफ 4 मेने का कि consider किया हुआ है, तो मैं बोलता है, तो मैं बोलता है, दोनों में से कोई ध्यान से सुनना, वो बोलता है, हमारे पास एक loan है, जिसका WACC 11% है, ठीक है, अब वो क्या बोलता है, हमने दो तरीके से खर्चे इंकर किये, अगर आप पूछो के हर महीने खर्चा अकुरू कितना हुआ, तो इतना इतना अकुरू हुआ, और अगर आपसे पूछे, कि हर म तो आइडेली पहले तो अपने को दोनों के साब से निकाल के देना पड़ेगा, तो इसका फॉर्मैटिंग देखलो कैसा है, देखलो इसका फॉर्मैटिंग जिखाता हूँ, यह रहा, तो capitalization rate 11% दिया हुए, ठीक है, boring cost to be capitalized, अगर आप accrual के base पे देखोगे, September में खर्च का boring cost निकाला, अगर मैं advance के base पे देखू, तो मैंने सारे खर्चे का boring cost निकाला, ठीक है, अब ideally आपको दोनों से answer करना है, और फिर आप से बुचे, appropriate जादा कौन से है, तो मैंने उपर की किसी question में discuss किया था, कि आपका खर्चा कितना accrual हो रहा है, उससे फरक नहीं पड़ तो दोनों के साब से निकालने का, whichever is higher करके में advance करना, ठीक है, कोई तो बोला whichever is higher, ए, higher नहीं है, हमेशा यही ज्यादा appropriate होगा, समझ रहो ध्यान रतना, उसका ग्यान चेहते एक बार रीड कर लेना, बट ग्यान तुमको याद रहेगा ने, तो तुम अपने साब से बता दे है, आगे, फिर आता है question number 3, RTP November 22 का question है, ठीक है, क्या बोलता है, देख लो, बोलता है, चार phase है, phase 1, phase 2, phase 3, phase 4, बोलता है, phase 1 अपना complete हो चुका है, 6 महिने के अंदर, mid of the year में phase 1 and 2 complete हो गया, ठीक है, phase 1 and 2, mid of the year में complete हो गया, तो इसमें जो भी interest है, आफ सिफ 6 महिने का capitalize होगे, simple, अब ये दो phase का आपने बंद क्यूं किया, because they are operational as they are completed, मतलब ये दोने dependent नहीं किसी और के उपर, बराबर तो 1 and 2 जब complete हो गया, उसका capitalization stop कर देना, 3 of 4 का you can continue, in short, खतम हो गया ये वाला part, ये था question number 3, शांदार है, बस by forget करना है, आपको और कुछ नहीं करना है, खत धाई शाम, रोक नहीं, रोक नहीं, रोक नहीं, धाई शाम, रोक नहीं, तु मिलने को आया था, मैंने बुलाया था, सात बिठाया था, खना खिलाया था, वापस ने बेजा, होटल में सुलाया, बेंड़क स्टुडियो में booking कराया, परपल हे स्टुडियो, सरक सरक सरक, अब आपने चोटा सा लेते ब्रेक और ब्रेक के बाद आपन फिर करते कंटिनु जितने भी आपन खीच पहेंगे खीचेंगे और लेक्चर एंड होने के बाद मा को टार्गेट भी दूंगा आज देखो ऐसा नहीं कि मैं आफन नौवए तक देखा भी तो बताया था मैंने आ आपको साथ बते मैराथन लूँगा उसके बाद आप आदे खंटे का खुद ब्रेक लेना और चार्ट अभी का टार्गेट दूंगा वो करके ही आज सोना है आपको ठीक है तो ब्रेक लेते और ब्रेक के बाद मिलते ब्रेक के बाद आपन एक और शांदार इंडेस कर क्या इंगे, सस्पेंस मेरते, प्रेक के बाद बताऊंगा तो थेंक के ब्रेक के स्व ओ आद एक कंसरेंच रहे गया यह वाला, और शांभी कोर्य को आज बा आको सुन लो अब इसका concept समझने का try कर लो पहले एक basic concept समझाता हो आपको borrowing cost वाले का सुन लो क्या बोलता है बोलता है जब आप foreign से loan लेते हो ना तो foreign से जब loan लोगे और आपकी rate of interest बढ़ गई तो loan में जब rate बढ़ जाती है तो आपका नुकसान हो जाता है तो देखो जो foreign loan पे जो interest भरोगे वो तो capitalize कर सकते हो लेकिन जो exchange loss है foreign के loan पे क्या उसको भी आप capitalize कर सकते हो गया तो उसका एक limit दिया हो है सुन लेना सपोस्थ loan लिया 10,000 का तब rate 70 थी अब rate होगे 75 ठीक है अब जो loan पे आप interest भरोगे 10,000 पे 5% भरोगे interest तो आप year के end पे भरते हो तो 10,000 पे 5% 500 dollars interest भरोगे साल के end पे तो 575 ये तो आप capitalize कर सकते हो लेकिन जो principal amount पे exchange loss हो रहा है that is 50,000 के exchange loss कैसे rate 70 के 75 बढ़ गई न तो जो exchange loss है इसका क्या किया जाए तो बोलता है एक formula है maximum capitalization का आप maximum कितना capitalize कर सकते हो वो बोलता है अगर आप भारत से loan लेते अगर आप इंडिया से loan लेते तो आपको कितना loss होता sorry कितना interest भरना पड़ता तो मैंने बोला अगर भारत से loan लेता तो day one पे इतना loan लेता और इतना interest भरता बराबर minus आपको already कितना allow कर दिया है आपको 37,500 already allow कर दिया न यह यह दोनों का difference जो है इतना आपको max allow कर सबते है capitalize करने का exchange loss बराबर तो 50 में से 46,500 you can capitalize balance अब क्या करोगे balance you will transfer to profit and loss clear वाला part यह पहला चीज है simple सा part ठीक है अब इसका continuation है और वो continuation हमारे प्यारे salt example के अंदर अब वो बोलता है सुनना अच्छा अगर first year में loss आया तो आप यह करोगे first year में ही gain आता first year में ही gain आता तो कुछ नहीं करने का था gain आया तो profit and loss में अगर first year में ही gain आता तो profit and loss में अच्छा अब मैं आतो यह वाला question पे ठीक है यह salt example में बोलता है 1,000 का loan लिया 4% पे rate तभी 40 थी बाद में rate 50 हो गई ठीक है तो पहले तो आप interest निकालो 1,000 पे 4% फिफ्टी रुपिस के साब से इतना interest भरा यह तो आप capitalise कर सकते हो अब जो exchange loss हुआ 40 minus 50 40 से rate होगे 50 loss हुआ exchange 10,000 रुपे गा यह loss को में capitalise कर हूँ गया तो बोलता है भारत से लोन लेते तो कितना interest लगता इतना लगता माइनस कितना अलाओ कर दिया तो जो balance है उतना आप capitalise कर सकते हो तो maximum इतना capitalise कर सकते हो ठीक है तो total interest कितना capitalise किया आपने total इतना capitalise किया और इतना action loss आप capitalise कर सकते हो balance जो भी action loss जाएगा profit and loss के अंदर यह पहला बाटता ठीक है अब first year नहीं अब एक साल के बाद next year 40 से rate 50 हो गई थी 50 से rate आपकी हो गई 48 50 से rate गरिके 48 हो गई तो gain हो गया ना तो next year में first year नहीं second year में gain हो गया अब gain कितने का हुआ देखो सबसे पहले अगले साल में जो भी interest का amount है यह तो आप capitalise कर सकते हो इंटर्स में कोई लफडा था ही नहीं तो जितना भी आपका interest 4% पे हो तो आप capitalise करो problem है कि next year gain हो गई आपको क्योंकि rate 50 से हो गई 48 तो यह gain का मैं क्या करू तो बोलते है to the extent of previous loss जितना आपने previous loss capitalise किया था उतना gain आप reverse capitalise करोगे मतलब previous loss कितना था 2800 इतना आपने capitalise किया था to the extent of this loss आप gain को अचर की cost से minus करोगे जैसे capitalise करने का मतलब क्यों होते asset की cost में add करना reverse capitalise का मतलब होता है asset की cost से minus करना तो अब मैं बुलू यह gain तो within the limit है पहले आपने loss 2800 capitalise किया था अब gain 2000 limit के अंदर ना तो पूरा gain आप क्या करोगे asset की cost से adjust करोगे that is minus करोगे यह पहला case था second case अगर rate 48 के बदले 44 हो जाती यह third year में नहीं जा रहा है जितना previous loss था उतना ही आप reverse capitalise करोगे that is 2800 यह आप reverse capitalise करोगे balance gain जाएगा profit and loss में यह second case था अब इसमें तीसरा case था तीसरा case क्या है बोलता है exchange rate 44 ही होती लेकिन फरक यह है borrings 1000 की नहीं 600 की repay हो चुकी है तो outstanding सी 400 है तो ऐसे case में क्या करेंगे तो उस case में interest on foreign loan जो 400 पर रहेगा 4% वो तो आप capitalise करोगे लेकिन जो exchange gain आएगा that will be on 400 dollars that is 2400 अब यह exchange gain 400 dollar का है तो आप यह मत बोलना sir it is within the limit of loss gain is on 400 dollars तो आप इसका equivalent loss निकालना जैसे जो loss था 2800 का this was on 1000 dollars अगर इसका 400 dollars पर निकालना था तो कितना निकलता बराबर तो इसका equivalent loss as per 400 dollars would have been 1120 तो इतना ही gain आप reverse capitalise करोगे balance gain आप profit and loss में transfer करोगे यह question आज तक कभी exam में नहीं आया क्योंकि solid example के form में है लेकिन शांदार question है 8 mark का आ सकता है पहला case का 2 mark बराबर मतला पहला जो loss है उसका 2 mark और बाकी एक हर एक case का 2 2 2 2 mark तो 8 mark का question बनके आ सकता है तो please कर ले ना भाई साब करोगे तो झीजब झीज़ झीजब झीज़ झीजब झाल झाल